फ्रेंड्स, अक्सर हम जो है लोगों की बातों को ना कई बार सहन कर लेते हैं, मुंह से कुछ नहीं बोलते, अंदर ही अंदर डिस्टर्ब होते रहते हैं। इतना ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं कि हम अचानक से कई बार फट भी पड़ते हैं। जब हम लोगों की बातों को सहन करते हैं, करते जाते हैं, करते जाते हैं, तो एक ना एक स्टेज आती है कि हम फट जाते हैं, कहते हैं और मैं कितना सहन कर सकता हूँ, अब मेरी सहन करने की शक्ति कम है। तो फ्रेंड्स, हम में, हम सब के लिए ये वीडियो जो है बहुत वैल्यूएबल है। आप अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को ये वीडियो जरूर शेयर करें और, अ, चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स, हम बात करते हैं कि हम लोगों की बातों को सहन करते जाते हैं। कई जगह ऐसी होती है हम बोल नहीं पाते, अपने मन की बात को ना एक्सप्रेस नहीं कर पाते, और फिर हम जो क्या होता है कि सहन कर देते हैं। फिर एक ऐसी स्टेज आती है कि हम फट जाते हैं, हम कहते हैं हम और कितना सहन करेंगे। तो हम लोगों ने एक जैसे अपने अंदर ना pressure cooker बनाया हुआ है, जिसमें जो आता है भरता जाता है, भरता जाता है, भरता जाता है। जब बहुत ज्यादा भर जाएगा तो फिर फट जाएगा, फिर कभी ना कभी तो जरूर फटेगा। तो हम क्या करते हैं, लोगों से एक्सपेक्टेशन रखते हैं कि लोग हमें ऐसी ऐसी बात करेंगे, लेकिन लोग जो हैं अपने संस्कार से बात करेंगे, अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग बात करेंगे। हम उनको नहीं रोक सकते, हमें उनकी बातें बुरी लग सकती हैं। हम क्या करते हैं, कोई जगह ऐसी होती है हम जवाब नहीं दे पाते उनको और अपने अंदर वो बात रख लेते हैं। जब हम अंदर बात रखते हैं तो एक बार रखी, दो बार रखी, ऐसे दस बीस बार रखने के बाद एक बार हम कहते हैं कि अब मैं फट जाऊंगा, अब नहीं मेरे से और सहन होता। बट this is not सहन करना, ये सह, इसको सहन करना नहीं कहते। हम क्या करते हैं, हम कहते हैं तुम्हारी मम्मी ने ऐसी बात कही थी ना तब भी मैं चुप रहा था, और तुम्हारे डैडी भी जो बोले, पिताजी भी बोले तब भी मैं चुप रहा, और देखो तुम्हारा भाई तो जब चाहे मुझे कुछ कह देता, मैं कितनों को सहन करूंगा, लेकिन अब मैं नहीं सहन करूंगा, अब मैं पूरा जवाब दूंगा। ऐसी हमारी सिचुएशन बन जाती है कि हम अपने अंदर एक pressure cooker जैसा अपने अंदर माइंड को बना लेते हैं। तो स्कूल जाने वाले बच्चे क्या करते हैं, अपने फ्रेंड्स को खुश करने के लिए, दोस्तों को खुश करने के लिए उन पर बड़ा प्रेशर होता है, तो वो सहन कर लेते हैं, ड्रग्स लेना शुरू कर देते हैं, फैमिली वैल्यूज को ताक पर रखकर किसी रिलेशनशिप में आ जाते हैं, क्योंकि जो वो उनको उन पर प्रेशर पड़ता है तो वो ऐसे ऐसे करना उनको फिर अच्छा भी लगने लगता है।
हम क्या चाहते हैं? हम चाहते हैं कि लोग हमें एक्सेप्ट करें, हमें, हम जैसे हैं हमारे अकॉर्डिंग चले, लेकिन लोग जो है हमारे अकॉर्डिंग नहीं चलेंगे। हमें लोगों को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। हम लोगों से एक्सपेक्टेशन रखते हैं ना कि वो हमें एक्सेप्ट करें, लेकिन हमें लोगों को करना पड़ेगा एक्सेप्ट। तो जब हम एक्सपेक्ट नहीं करते उनको, उनका जो सहन नहीं करते, तो कुछ ना कुछ हमारे मुंह से फिर एकदम से अगला पिछला बोला जाता है, फिर वो रुकता नहीं है, नॉन स्टॉप जो मुंह में आया जाता है बोलता जाता है। इससे तब क्या होता है, हमारे रिश्ते जो है डैमेज हो जाते हैं, रिलेशनशिप खराब हो जाता है। कई बार डॉक्टर भी कहते हैं ना, अंदर गुस्सा मत रखो, बोल पड़ो, इससे अच्छा। लेकिन वो भी सिचुएशन अच्छे नहीं है। बोलने से भी क्या होता है, रिलेशन खराब होते हैं, रिश्ते खराब हो जाते हैं, एक दूसरे से दूरियां बढ़ जाती है, डिस्टेंस बढ़ जाता है, प्रेशर बढ़ जाता है। तो pressure cooker अंदर रखा हुआ है तो वो किसी ना किसी दिन जो है फट पड़ता है। This is called emotional blockage. Emotional blockage हमारी हो जाती है, तो एक दिन जब आता है तो वो फट जाती है बात, और वो जो है हम बोल कुछ ना कुछ बोल पड़ते हैं। तो क्या करना चाहिए जिससे जो है ये जो हम फटने की स्टेज में आ जाते हैं, कहते हैं ना वो और सहन करने की शक्ति खत्म होगी, तो ये सहन करना इसको नहीं कहते। सहन करना इसको कहते हैं कि लोग जो हैं, हम चाहते हैं कि पीपल अंडरस्टैंड मी, लोग मुझे समझे, लेकिन कोई इस तरह का अपना सिचुएशन बनाइए कि आप लोगों को समझे। People do not need to understand me, मैं उनको समझूंगा, मैं उनको समझूंगा कि वो उनकी नेचर क्या है, जब वो क्या कहना चाहते हैं। हम लोग इतनी हरी अप हरी अप वाली कंडीशन में होते हैं तो उन सामने वाले का हमें पता ही नहीं होता कि वो क्या कहना चाहते हैं। हम कुछ कुछ कहना चाहता होता है, लेकिन हम कहते हैं कि चलो हमने सहन ही कर लिया इनको, लेकिन इसको सहन करना नहीं कहते। आप क्या करें कि लोगों को अंडरस्टैंड करें। अगर कोई बात वो गलत बोलते हैं ना, तो उस बात को सोचें कि इन्होंने ऐसा क्यों किया, उसको अच्छी तरह से बात को रिजॉल्व करें, अपने माइंड से अच्छी तरह से रिजॉल्व करें, फिर उस बात को let go करते कि अब ये बात मुझे चाहिए ही नहीं, ये बात यहीं की यहीं खत्म है, बस इसको खत आज के बाद ये बात दोबारा मेरे दिमाग में नहीं आएगी, मैं इसको यहीं खत्म करता हूँ। हम क्या करते हैं, गांठें पकड़ कर रख लेते हैं, कई कई साल तक पकड़ कर रख लेते हैं, अपने अंदर कई समय तक रख लेते हैं, फिर वो जो बीमारियां हमारे अंदर आती हैं, अगर हम इन बातों को नहीं अंदर रखेंगे, सहन नहीं करेंगे तो फट पड़ेंगे।
हमें फटना नहीं है, हमें हर हालत में इन बातों को रिजॉल्व करना है। जैसे जैसे हम इन बातों को let go करेंगे, इन बातों को सोचेंगे कि हाँ उन्होंने ऐसा क्या कहा था, उनका कहने का भाव क्या था, हमें हमारे पास सोचने समझने का टाइम ही नहीं है। हम कहते हैं हरी अप हरी अप, जो कह दिया सो फटाफट उस बात का मतलब निकाल लेते हैं। कई बार बात का मतलब कुछ और होता है, हम कुछ और निकाल लेते हैं। तो अंडरस्टैंड करना है, सामने वाले को अंडरस्टैंड करना है, बातों को रिजॉल्व करना है, फिर let go करना है, फिर यहाँ से बिल्कुल आप खाली और रिलैक्स्ड रहेंगे। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबको प्यार करें, गिव लव टू एवरीवन, हर एक को प्यार दें। जितना जितना आप लोगों को अच्छी वाइब्रेशन भेजेंगे, अच्छी थॉट्स भेजेंगे, तो वो भी आपका दिल नहीं दुखाएंगे, वो भी आपको कड़वी बात नहीं बोलेंगे जिससे आप अपने मन में कोई गांठ पाल के बैठे रहें, आपको सहन करना पड़े और आप डिस्टर्ब हो जाएं, जो कि बीमारियों का रूप आगे जाकर चढ़ता है। तो this is called power of tolerance. Power of tolerance इसे कहते हैं। ये नहीं है कि यहाँ से चुप रहे तो यहाँ दिमाग बोलता गया, ये poweroftolerance इसको नहीं कहते। poweroftolerance इसको कहते हैं कि बात आई है उसको अच्छी तरह से एनालाइज करें, समझें और उस बात को let go कर दें कि ये बात अब मेरे लिए जरूरी नहीं है, जो हो गई सो हो गई, अब मैं अपने दिल में नहीं ये बात रखने वाला और मुझे खुश रहना है। अपना मूल मंत्र खुश रहना रखे ना, और लोगों को बहुत प्यार दें, लोगों के लिए अच्छी दुआएं दें, वेल विशिंग करें उनको, अच्छी आ, जब विश करेंगे तो वहां से भी आपको अच्छी वाइब्रेशन ही मिलनी पड़ेगी, मिलेगी। तो ये सोचना है कि nobody needs to understand me, let me understand everyone. मैं सबको समझूंगा, लोग समझे या ना समझे तो ये तो उनकी मर्जी है ना, ये उन पर डिपेंडेंट बात होगी। अब मेन बात है कि मुझे लोगों को समझना है कि लोग ऐसा क्यों कह जाते हैं, उसके पीछे उनका क्या भाव है। उनसे कोई एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी कि वो आएंगे, मुझे समझेंगे, फिर वो देखेंगे कि उन्होंने हर्ट किया, वो कुछ नहीं समझेंगे, वो अपने संस्कार से जो है बात करते जाएंगे। तो रोकना नहीं है अंदर बातों को, सहन नहीं करना इस तरीके से कि pressure cooker की तरह एक ना एक दिन आप फट जाओ, इस तरह का कुछ नहीं करना है। तो फ्रेंड्स, हमने जो बातचीत की है ना कि poweroftolerance किसे कहते हैं, poweroftolerance उसे कहते हैं जब हम बातों को रिजॉल्व करते हैं, अपने दिमाग से let go करते हैं, जाने देते हैं बातों को, यहाँ से हम लाइट फील करते हैं और लोगों से हम एक्सपेक्टेशन नहीं रखते। तो this is called poweroftolerance.
तो अपने अंदर कोई pressure cooker नहीं बनाना। आज से हम सब ये देखेंगे कि अपने अंदर किसी ने भी pressure cooker की तरह नहीं बनाना कि एक ना एक दिन सहन करते जाएं करते जाएं, वो एक ना एक दिन फटेगा ही फटेगा, जिसमें ज्यादा हवा भर जाएगी, ज्यादा गैस भर जाएगी, ज्यादा सब कुछ ओवर हो जाएगा, तो वो एक दिन फट पड़ेगा। तो इससे अच्छा है कि वो चीज ना आए, कुकर, pressure cooker वाली पोजीशन जो है ना आए, क्योंकि वो बस्ट होगा तो फिर रिलेशन जो है बहुत खराब होंगे। तो इससे बेटर है कि हमें चीज़ों को let go करें और लोगों की बातों को अंडरस्टैंड करके उन बातों को रिजॉल्व करके खुद को लाइट रखें। तो फ्रेंड्स, आप भी कुछ कमेंट बॉक्स में कहना चाहते हैं तो you are most welcome. Thank you friend.